Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA। उम्मीद करता हूँ कि सब लोगों ने अब पूरी जान अपनी लगाई हुई होगी और लगा के रखनी है। दिन आएंगे, समय आएगा जब हौसला बिल्कुल टूट जाएगा, पर वो होने नहीं देना है। खड़े होना है दोबारा और अपने टारगेट को अचीव करने के लिए पूरी मेहनत करनी है। ओके, सो इस लेक्चर के अंदर EPFO के कंप्यूटर के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे APFC 2015 में, वो डिस्कस करेंगे। अराउंड 8 क्वेश्चन थे और कई क्वेश्चंस तो आपको इसके अंदर ऐसे लगेंगे कि सर ये क्या क्वेश्चन है। जैसे आज की डेट में कंप्यूटर ऑलमोस्ट हम में से हर कोई यूज कर रहा है और कई बिल्कुल बेसिक सी चीजें होती हैं जिसके बारे में हर किसी को पता है ऑलमोस्ट। ओके, तो डेफिनेटली काफी इजी क्वेश्चंस मैं उनको काउंट करूंगा। ओवरऑल ये 8 के 8 क्वेश्चंस काफी इजी थे जो APFC में पूछे गए, लेवल बहुत ज्यादा हाई नहीं था। तो क्वेश्चंस देखेंगे एक एक करके। क्वेश्चंस पे जाने से पहले दोस्तों, APFC की या EPFO की जो भी क्लासेस हो रही हैं उसकी यूट्यूब फाइल्स आपको मिल जाएंगी लिंक डिस्क्रिप्शन में। And there is a combo course जिसके अंदर industrial relations, labour law, social security, GAP, इनके एमसीक्यूज आपको मिलते हैं, टेस्ट फॉर्म में होते हैं, उसके बाद आपको उसके सोल्यूशंस मिलते हैं। So that is very useful. एक तो रिवीजन, साथ ही साथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ न्यू लर्निंग्स, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और 50% इसके ऊपर ऑफ चल रहा है अगर आप UPSC EPFO code use करते हो। एंड अगर आप कॉम्बो कोर्स लेते हैं तो आपको अलग से PDF कोर्स लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। Let us start and here is the first question, spam. बहुत जनरली यूज्ड एक क्वेश्चन है। ईमेल आईडी आज की डेट में हर किसी के पास है। हमने यूपीएससी का जब फॉर्म भरा तो उसने रजिस्टर करने को बोला था, उसमें भी उसने ईमेल आईडी मांगी थी। तो spam in a system generally emails is option A, a message distributed indiscriminately, a search engine जैसे आपका गूगल होता है, an activity of the user, किसी भी यूजर की कोई इंटरनेट के ऊपर activity, a command initiated by the sender. ठीक है, अब देखो मेल सबने यूज की है, इंटरनेट सबने यूज किया, सर्च इंजन क्या है? गूगल या ये हमारे सर्च इंजन है, स्पैम कोई सर्च इंजन नहीं है। ऑप्शन बी क्या, activity of the user. Internet के ऊपर भी अगर मैं एक्टिविटी की बात, बात करूं तो उसको हम क्या बोलते हैं? ब्राउजिंग बोलते हैं, है ना, ब्राउजिंग बोलते हैं ना, तो ये भी गया।
Option D command initiated by the sender. Mail send करने के लिए हम जो कमांड इनिशिएट करते हैं वो तो सेंड बटन क्लिक करना होता है, उसमें ऐसा कुछ स्पैम या कुछ वो होता नहीं, तो ऑप्शन डी भी गया। अल्टीमेटली स्पैम का ऑप्शन ही सिर्फ एक जेन्युइन सा ऑप्शन ही ये बचता है। बी सी डी तो, अ, ऐसे ऑप्शन है देख के आप कैंसिल आउट कर सकते हो। इसके अंदर कोई एक्सपर्टीज ये नहीं है कि कंप्यूटर इंजीनियर होना चाहिए था भाई मेरे को तो कंप्यूटर के आठ क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, बड़े जनरल क्वेश्चन है। अब मैसेज डिस्ट्रीब्यूटेड इनडिस्क्रिमिनेटली, आपको भी देखता होगा आपकी मेल के अंदर बहुत बार आपको मैसेज आया हुआ होता है अननोन सेंडर से, वो क्या होता है, वो स्पैम होता है। इनफैक्ट जीमेल के अंदर एक अलग से स्पैम बॉक्स बना होता है जिसको मेल ऑटोमेटिकली स्पैम बॉक्स में डाल देती है if, uh, it is a non recognised sender. तो आंसर यहाँ पर क्या होगा आपका, ऑप्शन ए होगा। सो ईमेल के कंटेक्स्ट में स्पैम क्या होता है आपका, a message distributed indiscriminately. Okay, so spam की अगर आप डेफिनेशन देखोगे, in a broad term and applies to various digital platforms, messaging के अंदर भी होता है लेकिन हमसे स्पेसिफिकली ईमेल के कंटेक्स्ट में पूछा गया था, पर मैसेजिंग में, चैटिंग में, एडवर्टाइजमेंट में, हर जगह पे आपको स्पैम देखने को मिलेगा। ठीक है, ईमेल स्पैम जो है वो सबसे ज्यादा रिकॉग्नाइज्ड है। एंड, uh, इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, कंपनीज अपनी ऐड करने के लिए ना कहीं से भी मेल लिस्ट्स को अरेंज कर लेती हैं। अब आप गूगल के ऊपर फ्री PDF ढूँढने वाले हम जैसे बच्चे होते हैं, ठीक है, मैं भी अपने, अ, पढ़ाई के दिनों में फ्री PDF का बड़ा भूखा था। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाला बच्चा बड़ा भूखा आदमी होता है PDF का, पता नहीं अजीब सी भूख होती है PDF की हम लोगों को। और ये जो फ्री PDF की भूख है ना, ये बड़ी, अ, गंदी भूख है। मेरा तो बस चले मैं ये फ्री PDF वाला सिस्टम खत्म कर दूँ। बेटा फ्री कुछ भी नहीं होता, क्योंकि दुनिया के अंदर वो तुम्हें फ्री बेच करके तुम्हारा कितना कुछ ले रहे हैं वो तुमको रियलाइज ही नहीं होता। जितने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं, नो, uh, ऑफेंस विद एनीवन, को किसी, uh, से कोई गिला शिकवा भी नहीं है, लेकिन वो जो ये ड्रग की तरह फ्री फ्री वर्ड यूज करके बच्चों को, uh, ब्राइब करते हैं ना for the, for their larger gain, वो एक बहुत गलत चीज है। एंड अल्टीमेटली वहीं से हमारी मेल्स जो हैं, हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो हैं, वो सब लीक होता है, है ना, और फिर हम शिकार होते हैं साइबर फ्रॉड्स के। नाउ, uh, ईमेल में जब स्पैम आता है तो अननेसेसरी जंक आपके मेल बॉक्स में, uh, क्रिएट हो जाता है। जनरली उसके अंदर होता है कि इस लिंक पे क्लिक करो तो एक करोड़ की लॉटरी मिलेगी and all those kind of things. So this is your spam. Next question देखो, the devices that work with computer systems as soon as they are connected are described as. कि आपने कंप्यूटर के अंदर तार लगाई और सिस्टम चलना शुरू हो गया, ना कोई ड्राइवर इंस्टॉल करा, ना कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करा, it is ready to go. So बड़ा इजी क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत जनरल क्वेश्चन है, and that is your plug and play. इसका नाम प्लग एंड प्ले है ही इसीलिए, you just have to connect it to your device and it is ready to go. So it is option C.
Next question, which one of the following software application would be the most appropriate for performing numerical and statistical calculation? इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर, गिवन ऑप्शंस में से कौन सा सॉफ्टवेयर न्यूमेरिकल और स्टैटिस्टिकल कैलकुलेशंस के लिए मोस्ट अप्रोप्रिएट है? Option A database, option B spreadsheet, option C graphics package and option D is document processor. Numerical और स्टैटिस्टिकल, तो spreadsheets is the right answer. जो आपका एक्सेल के अंदर आपकी शीट्स होती हैं, स्प्रेडशीट्स होती हैं, उसमें आप इजीली अपना एक फॉर्मूला डाल दो, उसके बाद आपको कैलकुलेशंस, ये नहीं है कि हर चीज को आपको कैलकुलेट करना है, वो ऑटोमेटिकली सिस्टम परफॉर्म कर देगा। तो इसीलिए एक्सेल को या स्प्रेडशीट्स को उसमें यूज किया जाता है। So spreadsheet is a configuration of rows and columns. इस तरीके से आपके रोज एंड कॉलम्स होते हैं। रोज जो होते हैं वो हॉरिजॉन्टल वेक्टर्स हैं, कॉलम्स आपके वर्टिकल वेक्टर्स हैं। इसको हम वर्कशीट भी बोलते हैं। रिकॉर्ड करने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए, न्यूमेरिकल और फाइनेंशियल डेटा को कंपेयर करने के लिए काफी यूजफुल ये रहता है। नेक्स्ट फैक्चुअल सा क्वेश्चन है, लैन, वैन, मैन, ये सब कंप्यूटर नेटवर्क्स हैं जो अलग-अलग टाइप ऑफ एरियाज को कवर करते हैं। तो आपसे पूछा है लैन में एल क्या है, वैन में डब्ल्यू क्या है, मैन में एम क्या है। Okay, easy, again easy question है। लैन एक ऐसी चीज है जो बहुत ज्यादा टर्म यूज होती है। Okay, and we all know that LAN is local area network. तो लोकल देखो दो ऑप्शंस तो इजीली एलिमिनेट हो जाते हैं, ठीक है। अब ये वर्ल्ड और वाइड जो है इसके अंदर कंफ्यूजन रहेगी जहां तक रहेगी, वैन और मैन का इतना नहीं आइडिया होता। आंसर है बेटा C, local wide metropolitan. Full forms देखते हैं। सो, आपके टाइप्स ऑफ नेटवर्क बेसिकली देखो ये किस चीज के ऊपर बेस्ड होते हैं, ज्योग्राफिकल एरिया कितना कवर हो रहा है, डाटा ट्रांसफर रेट कितना है, स्पीड कितना है, ठीक है। उसके हिसाब से आपका एक आ जाता है पैन, जिसको हम बोलते हैं personal area network, LAN local area network, MAN metropolitan area network और वैन वाइड एरिया नेटवर्क। अभी मैं आपके साथ इनकी डिटेल्स यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, ओके। अभी के लिए सिर्फ आपने ये फुल फॉर्म यहाँ पर याद करनी है कि पैन है पर्सनल एरिया नेटवर्क, लैन है लोकल एरिया नेटवर्क, मैन है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और वैन है वाइड एरिया नेटवर्क। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? Cloud computing technology refers to. Okay, cloud computing एक ऐसी चीज है जो आज की डेट में ऑलमोस्ट इंटरनेट यूज करने वाला हर आदमी यूज कर रहा है, ठीक है। आप लोग जो म्यूजिक सुनते हो, पहले क्या होता था, When I was a student तब हम लोग तो गाने डाउनलोड करते थे मोबाइल पे सुनने के लिए, गाने डाउनलोड करने पड़ते थे अपने को। ओके, लेकिन आज की डेट में बहुत कम ये ट्रेंड हो गया है। Okay, now cloud computing basically for example आप अमेज़न प्राइम एक म्यूजिक स्ट्रीमिंग ऐप है, सावन, गाने सुन रहे हो, आप सर्विस का यूज कर रहे हो उनकी, ऑलरेडी वो गाने आपको डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, उन्होंने अपनी साइट के ऊपर डाले हुए हैं, आपने बस जाना है, उनका एप्लीकेशन खोलना है and you have to listen to the songs. So that is cloud computing. अब देखो इसमें ऑप्शंस कितने फजी से हैं, कितने इररिलेवेंट ऑप्शंस हैं जो इजीली एलिमिनेट हो जाते हैं। ऑप्शन डी देखो, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी जो क्लाउड्स का यूज करेगा कंप्यूटिंग को परफॉर्म करने के लिए। भाई क्लाउड कंप्यूटिंग टर्म है, क्लाउड बादल से इसको रिलेट कर दो, बिल्कुल एलिमिनेट हो जाता है। कंप्यूटर्स की कनेक्टेडनेस से इसका कुछ भी नहीं है। ओके, वो लैन वैन मैन में हम पढ़ते हैं, तो ऑप्शन बी भी नहीं है। Algorithm to solve problems, again not the correct answer. Option अपने आप एलिमिनेट होते जाएँगे। ये तो बेसिकली एक तरह का कंप्यूटर आर्किटेक्चर है जिसके अंदर आपको वेरियस सर्विसेज जो है सर्विस प्रोवाइडर प्रोवाइड करता है। For example Google Drive, Google Drive के ऊपर जाकर के आप देखोगे कि आप वेरियस सॉफ्टवेयर जैसे कि पावर पॉइंट, एक्सेल सबको यूज कर सकते हो। ओके, आपके स्टोरेज जो डिवाइसेस हैं, जैसे आप गूगल ड्राइव के ऊपर आपको फ्री स्पेस मिलती है कि भाई आप अपने चीजों को यहाँ पर अपलोड करके रखें तो सेव रहेंगी, या आप स्पेस एक्स्ट्रा परचेज भी कर सकते हो। So that is what is your cloud computing, online usage of services. Okay, alright, so this is the written theory. ये वही सब लिखा हुआ है जो मैंने आपको बेसिकली अभी देसी भाषा में बताया, तो PDF Download करके इसको आप एक बार रीड कर सकते हैं। Next question, the method of communication in which transmission can take place in both directions but happens only in one direction at a time is called. Communication can take place in both directions, यानी कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल एक यूजर बैठा है ए और यहाँ पर एक यूजर बैठा है बी। पहले क्वेश्चन को समझ लो, क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है। तो ए बा, अपनी बात बी को बोल सकता है थ्रू कम्युनिकेशन और बी अपनी बात ए को बोल सकता है, लेकिन एक टाइम पर एक ही व्यक्ति की बात दूसरे के पास जाएगी, एक टाइम पर एक ही पर्सन की बात दूसरे पर्सन के पास जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, अब जो आपका मोबाइल फोन होता है, मोबाइल फोन में तो अगर आप किसी से बात कर रहे हो तो साइमल्टेनियसली आप भी बोल सकते हो और सामने वाला भी बोल सकता है। उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि आप पहले बोलोगे फिर जब आपकी बात खत्म हो जाएगी तभी दूसरे वाला आदमी बोलेगा, ठीक है। यहां पर ये जो केस दे रहा है वो कह रहा है कि दोनों कम्युनिकेट कर सकते हैं लेकिन सिर्फ एक ही डायरेक्शन में एट अ टाइम वो फ्लो करेगी। इसका एग्जाम्पल होता है, आपने वो मूवीज वगैरह में देखा होगा ना, वॉकी टॉकी के ऊपर वो आर्मी वाले बात कर रहे होते हैं, तो आपने देखा होगा दो लोग जब बात कर रहे होते हैं पहले एक बोलता है ओवर, फिर दूसरा अपनी बात बोलनी शुरू करता है, फिर जब उसकी बात खत्म हो जाती है फिर वो बोलता है ओवर। इसका रीजन क्या होता है, क्योंकि उसमें वो बातें तो दोनों कर सकते हैं, दोनों अपनी अपनी बातें बोल सकते हैं और दूसरे को वो बातें सुनेंगी भी, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि एक टाइम पर एक ही इंसान की बात जाएगी, ठीक है, one at a time can speak, और इसीलिए वो ओवर बोलते हैं कि भाई मेरी बात खत्म हो गई है अब तू अपनी बात बोल। ओवर का ये साइन होता है। ऑलराइट, तो ये जो कम्युनिकेशन होता है, इस मेथड ऑफ कम्युनिकेशन को जो ये वॉकी टॉकीज के अंदर यूज होता है, ये क्या होता है बेटा, इसको हम बोलते हैं हाफ ड्यूप्लेक्स। इसको हम क्या बोलते हैं, हाफ ड्यूप्लेक्स, ठीक है। तो ये आपका एग्जाम्पल है, जैसे मैंने आपको वॉकी टॉकी का बताया कि एक टाइम पर एक ही, फॉर एग्जाम्पल ये ए पर्सन के पास है, ये बी के पास है, तो पहले ए अपनी बात बोल देगा, जब ए की बात खत्म हो जाएगी वो बोलेगा ओवर, उसके बाद ए चुप हो जाएगा और बी अपनी बात बोलनी शुरू करेगा। Okay, so this is your half duplex. तो बेसिकली कम्युनिकेशन दोनों तरफ है, ओके, दोनों डिवाइसेस के बीच में कम्युनिकेशन है, दोनों अपना डेटा सेंड कर सकते हैं, दोनों अपनी बात रख सकते हैं, लेकिन one at a time. Next question, a collection of programs that control how the computer system runs and processes information is called. Collection of programs, it is not a single program, collection of programs, पहला word, that controls how the computer system runs and processing of info, processes information. तो ये बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, ये होता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, जो आपका मेन ओएस जिसको आप शॉर्ट में बोलते हो। तो ऑपरेटिंग सिस्टम ही तो है जिससे आपका पूरे का पूरा सिस्टम रन करता है, चाहे वो कंप्यूटर हो चाहे वो आपका मोबाइल फोन हो। So an operating system is a software और a collection of softwares that provides an interface between computer का जो हार्डवेयर है एंड द एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, जो अल्टीमेटली आप उसके ऊपर एप्लीकेशंस यूज कर रहे हो। अब देखो ये कितना डे टू डे रूटीन का क्वेश्चन है। USB is the acronym for, आप सब लोग पेन ड्राइव यूज करते हो, ठीक है। सो आंसर यहाँ पर क्या है, option C, universal serial bus. So universal serial bus port basically जिसके अंदर आप अपनी पेन ड्राइव को प्लग इन करते हो या कैमरा, स्कैनर, प्रिंटर्स वगैरह को लगाते हो। कितना यूजुअली बोलते हो यूएसबी, लेकिन फुल फॉर्म नहीं पता होती बच्चों को, तो यूनिवर्सल सीरियल बस याद रखेंगे। So these were the questions from computer guys that were asked in APFC 2016. I hope आपको थोड़ा आइडिया लग गया होगा कि कंप्यूटर के किस टाइप के क्वेश्चंस आएँगे। बाकी कोई भी डिटेल चाहिए हो you can WhatsApp me, mail me, Telegram me, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, PDF फाइल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। And I would recommend go for the combo course, okay. And combo course के लिए मैंने आपको बताया 50% ऑफ चल रहा है, you have to use code UPSC EPFO. Okay, will see you in the next class guys, till then take care, all the best and bye bye.